हेलो बच्चों।
इतना काम करिए कि काम भी आपका काम देखकर थक जाए। Hello everyone, welcome to Physics Wallah foundation channel. क्या हाल चाल है प्यारे बच्चा लोग, मचा रहे हो कि नहीं? मचा तो रहे होंगे क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री का लेक्चर नंबर थ्री डिस्कस करने जा रहा हूं। पुराने दोनों लेक्चर देख लिए होंगे जहां पर मैंने क्या-क्या बातें आप लोगों के साथ कर ली है, एक बार बता देता हूं। पहले लेक्चर में मैंने छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को आपको समझाया था। उसके अगले लेक्चर में ट्रिग्नोमेट्री के लेक्चर नंबर टू में मैंने सब स्पेसिफिक एंगल्स पे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की क्या-क्या वैल्यू होती है वो बताया था। उसके बाद कॉम्प्लीमेंट्री एंगल प्रॉपर्टी भी हमने सेकंड लेक्चर में देखा था। आज हम जो देखने जा रहे हैं ये टॉपिक introduction to Trigonometry जो आपका चैप्टर नंबर एट है, उसमें बच्चों को सबसे टफ लगता है जो कि है Trigonometric Identities. आइडेंटिटी टफ नहीं लगता है, जो क्वेश्चन इस पे बनते हैं। आपकी NCERT बुक में भी बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन दे रखे हैं। कभी आपने NCERT के बुक के भी क्वेश्चन कर लिए तो प्रोबेबिलिटी होती है कि वही क्वेश्चन में से कोई सा क्वेश्चन आपको सीबीएसई में दिख जाएगा, है ना? क्योंकि एग्जाम में जनरली उन्हीं एक्सरसाइज 8.3 में से जो Trigonometric Identities वाली एक्सरसाइज है उसी में से घूम फिर के क्वेश्चन आते हैं। हम आज के लेक्चर में उन्हीं क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे। उन क्वेश्चनों को मैं सारे क्वेश्चनों को तो डिस्कस नहीं करूंगा, पर मैं आज आपको एक आइडिया दे दूंगा कि उन क्वेश्चनों को अप्रोच कैसे करना है, उनका एक मेथड बता दूंगा ताकि आपको कभी भी प्रूफ करने वाले क्वेश्चनों में कोई समस्या ना हो, कभी गलती ना करो। प्रूफ वाले में वैसे तो कोई गलती होती नहीं क्योंकि हमको पता है क्या लेके आना है, केवल ये नहीं पता होता है कि अप्रोच कैसे करना है। तो आज उसी पे चर्चा होगी। कॉपी और पेन निकाल लो एक मुस्कान के साथ। लेक्चर नंबर थ्री ट्रिग्नोमेट्री को शुरू करते हैं। सबसे पहले Trigonometric Identities की मैं बात करूं तो आपके सिलेबस में तीन Trigonometric Identities है, तीन आइडेंटिटीज आपको दिमाग में रखनी है जो NCERT में दे रखी है। कभी मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाता हूं, ओके, तो यार कभी ये एंगल थीटा है तो ये थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, ये बेस होता है और ये हाइपोटेनस होता है। हम जानते हैं कि हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस के स्क्वायर के। भाई पाइथागोरस थ्योरम नाइन्थ क्लास में पढ़ी थी, टेंथ में भी पढ़ी है, टेंथ में इसका प्रूफ भी देखा है कि ये जो हाइपोटेनस का स्क्वायर होता है वो परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर होता है। <coughs> सॉरी, अब इस हाइपोटेनस को कभी मैं आर एच एस में भेजूं, इस हाइपोटेनस को कभी मैं आर एच एस में भेजूं, तो मैंने यहाँ पे क्या किया, ये हाइपोटेनस स्क्वायर है, है ना, ये इनटू में इसके साथ वन लगा दूंगा तो ये वन के साथ मल्टीप्लिकेशन में है तो आर एच एस में जाएगी तो डिवाइड में हो जाएगी, तो ये बन जाएगा P square plus B square upon H square. एक तरीका तो ये है, कुछ लोग इसको ऐसे भी बोलते हैं कि पहली इक्वेशन को, पहली इक्वेशन को कभी तुम डिवाइड बाय एच स्क्वायर कर दो, तो एल एच एस में भी डिवाइड कर दिया एच स्क्वायर से, आर एच एस में भी एच स्क्वायर से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो ये बना। इसके बाद मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं P by H, P square by H square plus B square by H square. फिर मैं इसको और आराम से देखूं तो कुछ प्यारे बच्चों को चमक गया होगा, पहली Trigonometric Identities मैंने प्रूव कर दी। P बाय एच क्या होता है यार, अभी सिखाया है कि साइन थीटा होता है P बाय एच और कॉस थीटा होता है B बाय एच। तो साइन थीटा हो जाएगा, मतलब ये साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा प्लस b बाय एच को cos square theta is equal to one. अब यार ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में जो स्क्वायर होता है ना वो यहाँ पे लिखते हैं, मतलब साइन स्क्वायर थीटा का मतलब क्या है पता है तुम्हें? जहां पे भी ऐसा लिखा है साइन स्क्वायर थीटा, इसका मतलब है साइन थीटा का स्क्वायर। तो इसकी बजाय इसको इस तरीके से लिखते हैं, स्क्वायर साइन के ऊपर लगा दिया, इसका मतलब है साइन स्क्वायर थीटा। या थीटा के बाद स्क्वायर क्यों नहीं लिखा, क्योंकि बच्चे कंफ्यूज हो जाते कि एंगल पे लगाए क्या। तो this is the representation, sine square theta को ऐसे लिखते हैं साइन थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है, इसका मतलब ये है। तो ये बन गया sine square theta plus cos square theta बराबर वन। ये पहली Trigonometric Identities है जो आपको याद रखनी है, जो आपको याद रखनी है। Sine square theta plus cos square theta बराबर होता है वन। ये आ गई समझ में? कभी ये समझ में आ गई तो ये मेरी पहली आइडेंटिटी हो गई, sine square theta plus cos square theta बराबर वन। अब इसी आइडेंटिटी को कभी मैं, आइडेंटिटी मतलब क्या होता है, हर एक थीटा पे ये वैलिड है। थीटा की कुछ भी वैल्यू रखो, थीटा थर्टी डिग्री रख दो तो वैलिड है, थीटा जीरो डिग्री रख दो, थीटा नाइंटी डिग्री रख दो, सब पे ये वैलिड है, ठीक है। तो sine square theta plus cos square theta बराबर वन, ये आइडेंटिटी आ गई। अब कभी मैं इसी इक्वेशन को डिवाइड कर दूं, divide by cos square theta, divide by cos square theta. Both L H S R H S दोनों तरफ करेंगे तो क्या बनेगा देखो, sine square theta plus cos square theta. सब अपनी नोटबुक में करो तो मजा आएगा, है ना, तो मजा आएगा और कभी आइडेंटिटी को भूलोगे नहीं। डिवाइड कर दिया कॉस स्क्वायर थीटा से एल एच एस में भी तो आर एच एस में भी करना पड़ेगा, क्योंकि सवाल को नहीं बदला जा सकता। जो चीज मैं एल एच एस में करूंगा वही मेरे को आर एच एस में भी करना पड़ेगा। अब इनको अलग अलग करके लिखते हैं तो ये बनेगा sine square theta upon cos square theta plus cos square theta upon cos square theta बराबर one upon cos square theta. One upon cos square theta होता है sec square theta, cos square theta cos square theta cancel हो गया, sine square theta by cos square theta होता है टेन स्क्वायर थीटा। मचा दिया। अरे ये सेकेंड आइडेंटिटी है आपकी बुक में लिखी हुई, that is sec square theta जो होता है वो होता है one plus tan square theta. तुमको ये दिमाग में रखना है, ये डेरिवेशन कोई तुमसे नहीं पूछेगा। तुमसे क्या पूछेंगे कि ये आइडेंटिटी होती है, इनसे यूज करेंगे, इन्हीं आइडेंटिटी को यूज करके क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। तो ये भी समझ में आ गया होगा। अच्छा, एक और आइडेंटिटी बनेगी, इसी इक्वेशन को लेते हैं वापस फर्स्ट वाली को, sine square theta plus cos square theta बराबर वन। अब मैंने यहां किससे किया था, डिवाइड बाय कॉस स्क्वायर, अब कर देता हूं मैं डिवाइड बाय साइन स्क्वायर। तो कभी मैं इस इक्वेशन को डिवाइड बाय साइन स्क्वायर करूंगा L H S R H S दोनों तरफ, तो ये बनेगा sine square theta plus cos square theta upon sine square theta बराबर one upon sine square theta. अब यार ये इसको अलग अलग करके लिखेंगे तो ये बनेगा sine square theta upon sine square theta plus cos square theta upon sine square theta बराबर one upon sine square theta. One upon sine theta क्या होता है, कॉसेक थीटा, उसका स्क्वायर हो जाएगा, मतलब ये हो गया cosec square theta. Sine square sine square cancel, one हो गया। Cos theta by sine theta होता है कॉट थीटा, उस पर स्क्वायर लग जाएगा। तो ये एक और आइडेंटिटी बन गई, ये आपकी तीसरी आइडेंटिटी होती है, that is cosec square theta. Cosec square theta होता है one plus cot square theta. भाई छह और ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को यूज कर लिया अपन ने। पहली में साइन कॉस की आइडेंटिटी हो गई, दूसरी सेक टेन के टर्म्स में हो गई, बंद किससे रही है उसी आइडेंटिटी को बदल बदल के अपन तीनों आइडेंटिटी को डिराइव कर पाए। बस ये तीन आइडेंटिटी अपने को दिमाग में रखनी है। पहली पहली sine square theta plus cos square theta बराबर वन, सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus tan square theta and cosec square theta बराबर one plus cot square theta. ये तो सबको पता है ना, cos theta by sine theta होता है कॉट थीटा और स्क्वायर लग जाएगा।
ये नहीं पता है मतलब पहला लेक्चर और दूसरा लेक्चर देखने की जरूरत है। मचा दिया, बड़े आगे नोट कर लिया। तो ये तीन Trigonometric आइडेंटिटी हमारे दिमाग में इंसर्ट हो गई। Sine square theta plus cos square theta बराबर वन। बार बार क्यों बता रहा हूँ, याद हो जाए, है ना। सारी चीजें क्लास में ही हो जाएगी तो केवल सवालों को करना रहेगा। One plus tan square theta क्या होता है, sec square theta. One plus cot square theta क्या होता है, कॉसेक स्क्वायर थीटा। याद हो गई होगी। बढ़े आगे क्वेश्चनों पे आ जाए अब सीधे। तो ये पहला सवाल आप लोगों के सामने लिखा हुआ है, पढ़, पढ़ो इसको यार, क्या कह रहा है। Express the ratios cos A, tan A and sec A in terms of sine A. मतलब आपको cos A को एक्सप्रेस करना है साइन ए के टर्म्स में, sec A को एक्सप्रेस करना है साइन ए के टर्म्स में, और tan A को एक्सप्रेस करना है साइन ए के टर्म्स में। इस तरह के क्वेश्चनों को अप्रोच कैसे करना है। तो देखो यार, तुम जानते हो एक आइडेंटिटी अभी हाल अपन सीख के आए हैं। कभी कह रहा है cos A को तुम साइन ए के टर्म्स में लिखो, तो अपन सीख के आए हैं कि cos square A plus sine square A बराबर होता है वन। ये अभी पढ़ के आए हैं कि भाई cos square A plus sine square A बराबर होता है वन। तो cos A की वैल्यू कभी मेरे को साइन ए के टर्म्स में लिखनी है तो मैं कह सकता हूँ cos square A बराबर होगा one minus sine square A के। तो cos A जो होगा वो plus minus under root of one minus sine square A होगा। अब मैं तुमको एक चीज बता दूं, class 10th में तुमको जो ये एंगल ए है ये अपन जीरो से लेके 90 डिग्री में ही बातें करते हैं, इसके ना पीछे जाएंगे, नेगेटिव एंगल्स की बात नहीं करेंगे, और ना ही 90 डिग्री के ऊपर जाएंगे, मतलब ऑब्ट्यूज एंगल रिफ्लेक्स एंगल की बातें नहीं होगी। तो जीरो से लेके 90 डिग्री में सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, मैंने बताया था ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो एंगल पे डिपेंड करते हैं। जीरो से लेके 90 डिग्री में जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, मतलब सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज जो है वो सब पॉजिटिव होते हैं। They all are positive, और you can say non negative, और you can say non negative, क्योंकि जीरो हो सकते। तो पॉजिटिव ना कहने की बजाय मैं कहूंगा नॉन नेगेटिव होते जीरो से लेके 90 डिग्री के बीच में, और जीरो और 90 डिग्री पे देखो जीरो पे जीरो हो जाती कुछ की ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू, और 90 पे वन हो जाती। तो नॉन नेगेटिव नंबर आते, मतलब नेगेटिव क्वांटिटी नहीं आएगी। तो यहां पे जब मैं cos A की वैल्यू बोल रहा हूं प्लस माइनस, तो मैं माइनस नहीं लूंगा क्योंकि माइनस आएगा ही नहीं। अभी हमने देखा सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जीरो से लेके 90 डिग्री में कैसे होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। तो ये माइनस वाला हमारे कोई काम का है नहीं, तो हम कह सकते हैं यार ये cos A की जो वैल्यू है that will be equal to under root of one minus sine square A.
कॉस ए को लिख दिया। इसी तरीके से आपको टेन ए को भी एक्सप्रेस करना था in terms of sine A. आप जानते हो टेन ए क्या होता है, sine A by cos A, है ना। तो साइन ए के टर्म्स में एक्सप्रेस करना है, कॉस ए की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी साइन ए वाली, one minus sine square A का रूट। सेक ए को भी एक्सप्रेस करना है in terms of sine A, तुम जानते हो सेक ए क्या होता है, वन अपॉन कॉस ए। अब जो कॉस ए की वैल्यू है वो सब्सटीट्यूट कर दी, वन माइनस साइन स्क्वायर। यार ये तो मैंने बहुत सिंपल सा एक क्वेश्चन दिया था। किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के टर्म्स में एक्सप्रेस किया जा सकता है। क्या कहा? किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के टर्म्स में एक्सप्रेस किया जा सकता है। जैसे मैंने कॉस ए को साइन ए के टर्म्स में लिख दिया, टेन ए को साइन ए के टर्म्स में लिख दिया, सेक ए को साइन ए के टर्म्स में लिख दिया। मैं इनको किसी के टर्म्स में भी लिख सकता हूं। कैसे? एक टेबल बनाते हैं। ये एक टेबल है जिसको अभी अपन फिल करेंगे। ये टेबल क्या है बेसिकली, ये टेबल अपन बना रहे हैं। यहां पे अपन लिखेंगे conversion, conversion of trigonometric ratios, conversion of trigonometric ratios. Okay, यहां पे अपन लिखेंगे कन्वर्जन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। जैसे मैंने यहां पे लिखा, जैसे मैंने यहां पे लिखा sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta और कोसेक थीटा। इसी तरीके से मैं इधर भी लिख देता हूं सारे, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta और कोसेक थीटा। अब तुम ध्यान से मेरी बात सुनना, ये मैंने इस तरीके से लिखा है। अब इसका <coughs> सॉरी, इस टेबल का <coughs> सॉरी गाइस, इस टेबल का मतलब क्या है? इस टेबल का मतलब है कि यार साइन थीटा को एक्सप्रेस करो साइन थीटा के टर्म्स में, वो यहां पे लिख दो। साइन थीटा को एक्सप्रेस करो कॉस थीटा के टर्म्स में, वो यहां पे लिख दो। साइन थीटा को एक्सप्रेस करो टेन थीटा के टर्म्स में, वो यहां पे लिख दो। टेन थीटा को कॉस थीटा के टर्म्स में एक्सप्रेस करके यहां पे लिख दो। तो ये पूरी टेबल तुमको भर, भरनी है। कभी वो पहला क्वेश्चन समझ में आया तो ये समझ में आएगा, और नहीं बन रहा है तो मैं तो हूं ही, मैं तुम्हारे सामने लिखते हुए चलूंगा। तो देखो पहले अपन, पहले अपन क्या कर रहे हैं, साइन थीटा को एक्सप्रेस करा साइन थीटा के टर्म्स में, तो साइन थीटा को एक्सप्रेस करा साइन थीटा के टर्म्स में तो वो साइन थीटा ही आएगा। साइन थीटा को एक्सप्रेस करा कॉस थीटा के टर्म्स में, साइन थीटा की वैल्यू कॉस थीटा के टर्म्स में लिखी, मतलब साइन थीटा is one minus cos square theta का रूट। साइन थीटा को एक्सप्रेस कर दिया कॉस थीटा के टर्म्स में, वो पहली आइडेंटिटी यहां पे यूज करी जो है sine square theta, sine square theta plus cos square theta बराबर वन। वही तीनों आइडेंटिटी का यूज करके, अब भाई साइन थीटा की वैल्यू कॉस थीटा के टर्म्स में लिखनी थी तो sine square theta one minus cos square theta हो गया, साइन थीटा अंडर रूट में चला जाएगा, इस तरीके से आ गया। बहुत ही बढ़िया। अच्छा, साइन थीटा को टेन थीटा के टर्म्स में एक्सप्रेस करो, यहां थोड़ा सोचना रहेगा। अब यार साइन थीटा को एक्सप्रेस करना है टेन थीटा के टर्म्स में। टेन थीटा क्या होता है? Sine theta by cos theta. अब देखो इस चीज को समझना ध्यान से, मैं क्या कह रहा हूं अगले पेज पे आराम से देखते हैं। अपना टारगेट क्या है कि साइन थीटा को मुझे एक्सप्रेस करना है टेन थीटा के टर्म्स में। यार मैं जानता हूं टेन थीटा होता है sine theta by cos theta, ये मैं जानता हूं, ये आप भी जानते हो, इसमें कोई नई बात आपने करी नहीं सर, ये हम सब जानते हैं। अब मेरे को साइन थीटा की वैल्यू यहां से समझ में आई कि यार ये जो साइन थीटा होता है बच्चा, वो होता है tan theta into cos theta. इसमें भी सर कुछ नहीं किया आपने, केवल क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया, इस कॉस को उधर भेज दिया, तो साइन थीटा की वैल्यू, अब देखो ये टेन थीटा तो आ गया, ये कॉस दिक्कत कर रहा है, इस कॉस को भी टेन थीटा के टर्म्स में एक्सप्रेस करना है। हम एक चीज जानते हैं यार, यहां पे डिनोमिनेटर में वन तो होगा, और ये कॉस थीटा ऐसा है, मतलब ये ऐसा भी लिख सकते हैं tan theta upon one upon cos theta. तो ये कॉस को ऐसे लाओगे नीचे तो ऐसे आ जाएगा, और वन अपॉन कॉस क्या होता है, सेक होता है, तो ये बन गया tan theta upon sec theta. चमका, ये चमकना चाहिए। अब देखो सेक स्क्वायर थीटा तुम्हारा होता है one plus tan square theta, तो सेक थीटा की value under root of one plus tan square theta. तो यहां पे ये आ गया कि ये आया tan theta under root of one plus sec theta को लिख देंगे under root of one plus tan square theta. तो ये साइन थीटा एक्सप्रेस हो गया in terms of tan theta. मचा दिया होगा, देखो आराम से, आराम से देखो, कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए, कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। तो यार ये अपना आ गया साइन थीटा किसके बराबर, tan theta upon under root one plus tan square theta. तो यहां लिख देते हैं tan theta upon under root one plus tan square theta.
अब साइन थीटा को कॉट थीटा के टर्म्स में लिखना है, साइन थीटा को कॉट थीटा के टर्म में लिखना है। तुम जानते हो साइन थीटा को वन अपॉन कॉसेक लिख सकते हो। भाई साइन थीटा को ये बहुत ईजी है कि साइन थीटा को एक्सप्रेस करो कॉसेक थीटा के टर्म में, वो तो वन अपॉन कॉसेक होता है। अब यहां से ही समझ लो कॉसेक थीटा को तो कॉट के इसमें लिख सकते हो ना तुम। यहां से समझा अपन ने कि भाई जो साइन थीटा है वो हमारा होता है वन अपॉन कॉसेक, और मैं एक चीज जानता हूं कि जो कॉसेक थीटा होता है that is under root of one plus cot square theta. ये दिख रहा है तुमको? कॉसेक थीटा होता है under root of one plus cot square theta. कैसे आया? अरे उसी आइडेंटिटी से। कॉसेक स्क्वायर थीटा होता है one plus cot square theta, तो वहां से कॉसेक थीटा हो गया under root of one plus cot square theta. तो ये वाली बात भी आपको पता है। तो इस कॉसेक थीटा को मैं लिख सकता हूं under root of one plus cot square theta. ये साइन थीटा एक्सप्रेस हो गया कॉट थीटा के टर्म्स में। कुछ इंपॉर्टेंट बातें यहां पे हो रही है जो अपने को समझनी जरूरी है। मेरे ख्याल से ये बात सबको समझ में आ गई होगी। तो साइन थीटा क्या हो गया? अंडर रूट, मतलब one upon one upon under root of one plus cot square theta. अब देखो सेक थीटा के टर्म्स में मैं देखूं तो अभी इसी वाले को देखो, अब सेक थीटा के टर्म्स में लिखना है। अभी अपन ने देखा कि साइन थीटा ये होता है, अब टेन थीटा और सेक थीटा में ये रिलेशन है, तो अपन उल्टा भी सोच सकते हैं ना, यहां से अपन उल्टा भी सोच सकते हैं कि यार कभी मैं इसी इक्वेशन को देखूं, मैं इसी इक्वेशन को देखूं तो मेरे को एक बात समझ में आ रही है कि कभी आप कह रहे हो sec square theta one plus tan square theta होता है, तो सर ये भी होगा टेन स्क्वायर थीटा बराबर sec square theta minus one, और टेन थीटा की value under root of sec square theta minus one, बिल्कुल होगी, बिल्कुल होगी, इसमें कोई शक नहीं है, कोई गुंजाइश ही नहीं है, ये होगा, बिल्कुल होगा, है ना। तो यार ये कभी होगा तो जहां जहां टेन थीटा है वहां वहां ये वैल्यू रख दो और मचा दो। तो टेन थीटा कहाँ कहाँ था, इसी में देखें टेन थीटा की जगह क्या लिख दोगे, under root of sec square theta minus one upon, ये आता सेक स्क्वायर थीटा, उसका रूट, ये बेसिकली सेक थीटा आता, ये बन गया। साइन थीटा को मैंने छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में एक्सप्रेस कर दिया। इस तरीके से तुम बाकी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को भी एक्सप्रेस कर सकते हो। करो मेरे साथ, करो मेरे साथ। कॉस थीटा को साइन थीटा के टर्म्स में कैसे लिखोगे? अभी सिखाया ये तो, ये तो बहुत इजी है, one minus sine square theta.
कॉस थीटा को कॉस थीटा के टर्म्स में तो कॉस थीटा ही होता है। कॉस थीटा को टेन थीटा के टर्म्स में, अब कॉस थीटा को किसके टर्म्स में करना है, टेन थीटा के। अब कॉस का तुमको पता है सेक में होता है वन अपॉन सेक, और सेक को टेन में लिख सकते हो तो one upon under root one plus tan square theta. भाई कॉस थीटा को सेक थीटा के टर्म्स में तो इजीली एक्सप्रेस कर सकते हो वन अपॉन सेक थीटा, और सेक थीटा की वैल्यू टेन थीटा के टर्म्स में इजीली लिख सकते हो under root of one plus tan square theta. अब कॉस थीटा को कॉट थीटा के टर्म्स में कभी एक्सप्रेस करना है तो तुम जानते हो यार वो क्या होता है, कॉस बाय साइन। भाई कॉस बाय साइन कॉट होता है, कॉस बाय साइन। अब देखो यहां पे वापस से थोड़ा सा सोचना रहेगा, देखो ध्यान से, ध्यान से देखो, सारी बातें समझ में आ जाएगी। अब मेरा टारगेट क्या है कि मेरे को कॉस थीटा को एक्सप्रेस करना है in terms of cot theta. तो मैं जानता हूं कि कॉट थीटा होता है cos theta by sine theta. अब यहां से मैं देखूं तो कॉस थीटा की वैल्यू हो जाएगी cot theta into sine theta. अब तुम जानते हो ये वापस से वन अपॉन साइन थीटा क्या होता है, cosec theta. Same logic, cot theta upon cosec theta, और कॉसेक थीटा को तो तुम सीधे कॉट थीटा के टर्म्स में लिख सकते हो, that is under root of one plus cot square theta. ये आपका कॉस थीटा एक्सप्रेस हो गया in terms of in terms of cot theta. कोई दिक्कत भाई? कॉस थीटा देखो, कॉट थीटा होता है कॉस बाय साइन, ये इधर भेजा तो कॉस थीटा की वैल्यू आ गई cot theta into sine theta. One upon sine theta होता है कॉसेक थीटा, तो कॉट बाय कॉसेक, और कॉसेक को भी कॉट के फॉर्म में लिख लिया, तो कॉस थीटा को एक्सप्रेस कर दिया किसके टर्म्स में, किसके टर्म्स में भाई, कॉट थीटा के टर्म्स में लिख दो ये value, that is cot theta, cot theta upon cot theta upon under root one plus cot square theta. Cosec theta के फॉर्म में लिखना है तो अगेन भाई अब ये नीचे तो कॉसेक थीटा ही आ रहा था, नीचे तो कॉसेक थीटा ही आया था, अब ऊपर कॉट थीटा है तो कॉट थीटा को कॉसेक केस में लिख सकते हो, cosec square theta minus one. अरे इसी से ये कॉस थीटा इसके बराबर है, अब ये कॉट थीटा को कॉसेक केस में लिखना है तो कॉट थीटा की value under root cosec square theta minus one होगी ना, क्यों नहीं होगी, बिल्कुल होगी sir. One plus cot square theta कभी कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है तो cot theta under root of cosec square theta minus one के बराबर क्यों नहीं होगा, बिल्कुल होगा, तो वो लिख दिया।
अब ये हो गया। अब टेन थीटा की मैं बात करूं तो देखो टेन थीटा होता क्या है, sine theta by cos theta, बस इसको इससे डिवाइड करना है, साइन थीटा के टर्म्स में एक्सप्रेस करना है तो इसको इससे डिवाइड कर दो, बाकी तो अब तुम्हारा सारा ही तैयार हो गया। Sine theta by cos theta, तो ये आ गया sine theta by under root one minus sine square theta. Tan theta को कॉस थीटा के टर्म्स में एक्सप्रेस करना है, वही टेन थीटा का फॉर्मूला क्या है, साइन बाय कॉस, सब उसी में फॉर्म में, साइन बाय कॉस में कॉस के फॉर्म में लिखे हुए हैं, तो one minus cos square theta upon cos theta. फिर टेन थीटा को टेन थीटा के टर्म्स में एक्सप्रेस करना है तो दैट इज टेन थीटा। ये इसको इससे डिवाइड कर दो तो ये one upon cot theta. Tan theta को एक्सप्रेस करना है कॉट थीटा के फॉर्म में तो वन अपॉन कॉट थीटा होता है। अब सेक थीटा को सेक थीटा के फॉर्म में एक्सप्रेस करना है तो इसको इससे डिवाइड करोगे तो under root sec square theta minus one, बिल्कुल यही होती है आइडेंटिटी। और कॉसेक थीटा के इसमें तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा, ये बनेगा one upon cosec square theta minus one. मचा दिया। कॉट थीटा में क्या करोगे भाई, टेन थीटा का रेसिप्रोकल, टेन थीटा का रेसिप्रोकल, तो one minus sine square theta upon sine theta, cos theta upon under root one minus cos square theta, इधर टेन थीटा का रेसिप्रोकल तो ये वन बाई टेन थीटा हो जाएगा, इधर इसका रेसिप्रोकल तो ये कॉट थीटा हो जाएगा, इधर इसका रेसिप्रोकल तो one upon sec square theta minus one हो जाएगा, इधर इसका रेसिप्रोकल तो under root cosec square theta minus one हो जाएगा। <laughs> सेक थीटा क्या होता है, कॉस थीटा का रेसिप्रोकल, तो in terms of sine theta इस तरीके से आप एक्सप्रेस करोगे। हम्म, इसका वन अपॉन कॉस थीटा, इसका reciprocal one plus tan square theta, इसका reciprocal that is under root one plus cot square theta upon cot theta, इसका reciprocal that is sec theta. भाई सेक थीटा को सेक थीटा के एक्सप्रेस करोगे तो इसी तरीके से इसका रेसिप्रोकल तो ये आ जाएगा cosec theta upon under root, किसका रेसिप्रोकल कर रहा हूँ, कॉस वाले का, वन बाय कॉस होता है ना, तो बस इनकी वन बाय कॉस हो जाएगी वैल्यू। सेकेंड मतलब ये वाली रो को थर्ड वाली रो बोल लो, ये पहली रो है, दूसरी है, तीसरी, थर्ड रो का रेसिप्रोकल में आपका सेक वाले सारे आ जाएंगे। मचा रहे हो कि नहीं यार? मचा नहीं रहे हो तो मजा नहीं आएगा, क्योंकि फील आ गया होगा यार अब तक तो। टेबल सबकी तैयार हो गई होगी।
Cosec theta upon under root cosec square theta minus one. अब कॉसेक थीटा साइन थीटा का रेसिप्रोकल होता है तो वन बाय साइन थीटा है ना, और कॉस थीटा के फॉर्म में लिखना है तो one upon under root one minus cos square theta, इसका reciprocal one plus tan square theta upon tan theta है ना, इसका reciprocal under root one plus cot square theta, मतलब ये सेकेंड रो वाली को पूरा रेसिप्रोकल कर देना है। इधर आ जाएगा sec theta upon under root sec square theta minus one, और ये आ जाएगा कोसेक थीटा। ये टेबल तैयार हो गई। सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को मैंने एक्सप्रेस कर दिया अलग अलग टर्म्स में, है ना, अलग अलग टर्म्स में। इसका फील आ रहा है कि नहीं, ये पूरी टेबल का फील आ रहा है कि नहीं। देखो ये साइन कॉस का तो निकालना मैंने डिटेल में समझा दिया। टेन को मैंने कैसे निकाला, साइन बाय कॉस, तो ये बाय ये, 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 ये सब इधर लिख दिया। कॉट में टेन का रेसिप्रोकल कर दिया, बस टेन का रेसिप्रोकल कर दिया, है ना। सेक के लिए क्या किया, कॉस का रेसिप्रोकल कर दिया, तो कॉस वाली जो पूरी रो है वो रेसिप्रोकल हो जाएगी, sec theta one by cos theta होता है। कॉसेक में साइन वाले का रेसिप्रोकल कर दिया, तो वो कॉपी में कभी सबने मेरे साथ बनाई होगी तो मजा आ गया होगा, है ना। नोट कर ली ये वाली टेबल। ये टेबल इंपॉर्टेंट नहीं है, पर कैसे मैं एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो से किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो तक पहुंच सकता हूं, ये समझना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये हेल्पफुल होगा जब भी प्रूफ वाले अपन क्वेश्चन करेंगे। तो अब आ जाए क्वेश्चनों को मचाने पर। चलो अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं आगे, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं आगे। प्रूव करना है ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी को। ये वाला कौन करेगा बताओ? मदद करेगा, प्रखर करेगा, पंकज करेगा, कौन करेगा? देखते हैं। भूमि करेगी। कुछ बच्चों के मुझे नाम याद आ गए कमेंट जो करते हैं रोज। बताओ इसका आंसर क्या आएगा। प्रूव करना है ये वाली ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी को। एलएचएस को लेके चलेंगे, आरएचएस लेके आएंगे, एलएचएस को लेके चलेंगे, आरएचएस लेके आएंगे। तो यार जो हमने सीखा है उसी को अप्लाई करते हैं, है ना। जो हमने सीखा है उसी को अप्लाई करते हैं। तो कॉसेक ए माइनस वन है रूट में और कॉसेक ए प्लस वन है, इधर ये सब है। तो यार जब भी ऐसे रूट में दिखेगा तो पहली चीज तो होती है रैशनलाइजेशन। बिल्कुल कर देते हैं रैशनलाइजेशन। क्या तो तुम यहाँ पे देखो एलसीएम भी ले सकते हो, कभी एलसीएम ले लोगे इन रूट का, कभी इन दोनों रूट का एलसीएम ले लोगे तो ये रूट रूट दोनों में मल्टीप्लिकेशन हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा cosec A plus one, ठीक है, कॉसेक ए प्लस वन है ना। और कभी तुमको रैशनलाइज करके करना है तो भी कर सकते हो, किसी भी तरीके से कर लो जो तुमको अच्छा लगे। चलो रैशनलाइज करके करते हैं। तो इस वाले को रैशनलाइज करना है तो यहाँ पे कॉसेक ए माइनस वन से मल्टीप्लीकेशन करेंगे, है ना, तो ऊपर भी कॉसेक ए माइनस वन से मल्टीप्लीकेशन होगा, तो रूट में कॉसेक ए माइनस वन दो बार हो जाएगा, तो वो रूट के बाहर ही हो जाएगा। समझ पा रहे हो क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ? नहीं आया समझ में? देखो क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। ये आपका रूट में है, अभी रैशनलाइज करना है तो सेम नंबर, मतलब यहाँ पर भी जिससे करोगे multiplication that is cosec A minus one, ऊपर भी उसी से कॉसेक ए माइनस वन से कर दोगे। इसी तरीके से इधर आगे बढ़े तो ये है वापस से cosec A plus one upon cosec A minus one. बहुत सारे बच्चों ने निकाल लिया होगा, है ना। तीसरी आइडेंटिटी यूज होगी यहाँ पर, कॉसेक ए प्लस वन और कॉसेक ए प्लस वन। अपन एल एच एस लेके चल रहे हैं, अपन आर एच एस लेकर आएंगे। Taking L H S, L H S को लेके किया अपन ने, इसको रैशनलाइज कर दिया। अब यहाँ पे देखो a plus b a minus b वाली आइडेंटिटी लग जाएगी, तो ये बन जाएगा cosec square A minus one का रूट। ऊपर कॉसेक ए माइनस वन का रूट और कॉसेक ए माइनस वन का रूट दोनों सेम नंबर है, दोनों पे रूट लगा हुआ है, तो ये बन जाएगा root of cosec A minus one का स्क्वायर हो जाएगा। बिल्कुल दो बार लिखा तो दो बार के लिए स्क्वायर यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर वापस से root a minus b a plus b, तो ये हो जाएगा a square minus b square that is cosec square A minus one. भाई a minus b a plus b तो a square minus b square हो गया, और ऊपर रूट में कॉसेक ए प्लस वन का स्क्वायर हो जाएगा। तो यार ये क्या बन जाएगा, this is your cosec A minus one upon cosec square A minus one, कुछ याद आ रहा है, that is cot square A. अरे ये वाली आइडेंटिटी नहीं याद आ रही तो मैं यहाँ लिख देता हूं, cosec square A one plus cot square A. तो यहाँ पे अपना आ रहा है कॉसेक स्क्वायर ए, ये प्लस वन इधर आएगा तो माइनस वन, वो होता है कॉट स्क्वायर ए के बराबर। तो cosec square A minus one नीचे बन रहा है, वो हो जाएगा कॉट स्क्वायर ए, और कॉट स्क्वायर ए पे रूट लगा है तो वो कॉट ए ही बन, बन के नीचे उतर जाएगा, तो ये कॉट ए ही हो जाएगा, plus cosec A plus one upon cot A. अब दोनों में डिनोमिनेटर में तो कॉट ए सेम है, तो कॉट ए कभी मैं एलसीएम ले लेता हूं, कॉट ए कभी मैं एलसीएम ले लेता हूं, तो cosec A minus one minus one plus one cancel, ये बन जाएगा टू टाइम्स कॉसेक ए।
Two times cosec A upon cot A, यहां तक आ गया। कॉट ए को क्या लिख सकते हो, कॉस बाय साइन। कोसेक को क्या लिख सकते हो, वन बाय साइन। साइन से sine cancel, two by cos आ गया, मतलब वन बाय कॉस को सेक लिख दोगे तो टू सेक ए ही बन रहा है। मचा दिया होगा, नहीं आया इसके बाद समझ में तो देखो मैं करके बता देता हूं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये बना अपना two cosec A upon cot A. अब कोसेक ए को अपन लिख सकते हैं साइन कॉस में बदल के, तो टू अपॉन कोसेक ए को लिख दिया वन बाय साइन ए। जब भी इन तरह के क्वेश्चन आए तो आखिरी में साइन कॉस में ही बदलना रहेगा। इस माइक को क्या हो रहा है, है ना। और कॉट ए को आप लिख सकते हो cos A upon sine A, तो ये कैंसिल हो गया, ये बचा टू अपॉन कॉस ए, और टू अपॉन कॉस ए क्या होगा, टू सेक ए। ये तो आ गया L H S equal to R H S आ गया, क्योंकि आर एच एस में टू सेक ए ही था। हैंस प्रूव्ड, मुस्कान के साथ प्रूव कर दिया अपन ने, मचा दिया सबने, है ना। बड़े आगे, बड़े आगे, चलो ये चीज आ गई समझ में, कोई दिक्कत, किसी भी तरह का कोई कंफ्यूजन हो गई नहीं, बहुत आसान था। अगला सवाल, अब यार तुम लोग भी कोशिश करो अटेम्प्ट करने की, आरएचएस को देखो, एलएचएस को ऐसे सॉल्व करने की कोशिश करो कि वो आरएचएस के बराबर बन जाए। ये sine A plus cos A upon sine A minus cos A है, sine A minus cos A upon sine A plus cos A. तो यार इस सवाल में तो, इस सवाल में तो बहुत ही आसान सवाल है यार, ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। This is a very easy question. क्या करना है, एलसीएम लेना है, एलसीएम ले, एलसीएम ले लिया, sine A minus cos A और sine A plus cos A, LCM ले लिया, sine A minus cos A sine A plus cos A, है ना। एलएचएस को ही ले रहे हैं अपन, एलएचएस को ही ले रहे हैं, तो ये sine A plus cos A इधर मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा, ये बना sine A plus cos A का square plus sine A minus cos A का स्क्वायर हो गया। ए प्लस बी का whole square, A minus B का होल स्क्वायर, तो two times A square plus B square होता है। खोल के भी देख लो तुम, नीचे क्या बन रहा है, नीचे बन रहा है sine square A minus A minus B, A plus B, A square minus B square, तो sine square A minus cos square A, ये तो नीचे बन गया। ऊपर की मैं बात करूं तो sine A plus cos A, ऊपर की मैं बात करूं तो sine A plus cos A का होल स्क्वायर है। तो यार यहां पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाओगे तो क्या बनेगा, sine square A plus cos square A, A square plus B square plus two A B, ठीक, फिर वापस से a माइनस बी का होल स्क्वायर लगाओगे तो sine square A plus cos square A minus two sine A cos A. बहुत ही बढ़िया। अब यार यहां पे तो दिख रहा है, यहां पे तो दिख रहा है two sine A cos A यहां से और यहां से कैंसिल हो जाएगा, ये sine square A two times हो जाएगा और कॉस स्क्वायर ए भी टू टाइम्स हो जाएगा, मतलब two times sine square A plus cos square A हो जाएगा, है ना। ऊपर देखो ध्यान से, ये बन गया two times sine square A plus cos square A upon में sine square A minus cos square A. अब अपन जानते हैं sine square A plus cos square A कितना होता है, वन होता है, तो टू हो गया अपॉन में sine square A minus cos square A. ये तो एल एच एस जो है वो इक्वल आ गया आर एच एस के, तो हैंस ये भी प्रूव हो गया। मचा दिया, देख लो एक बार। अगला सवाल करो इसको अटेम्प्ट, है ना। थोड़ा सा यहाँ पे ये मैंने अपने हाथ से लिखा है, sine theta minus cos theta plus one upon sine theta plus cos theta minus one is equal to one upon sec theta minus tan theta. Okay, ये प्रूव करना है, सीबीएसई का क्वेश्चन है। मुस्कुराते हुए इस क्वेश्चन को प्रूव करो। क्या करोगे, क्या करोगे यार? देखो sine theta minus cos theta plus one है, sine theta plus cos theta minus one है। मेरे को लाना क्या है, sec theta minus tan theta लेके आना है। तो यार सेक और टेन कब दिखेंगे? कभी मैं इस इक्वेशन को देखूं ध्यान से, कभी मैं इस इक्वेशन को देखूं ध्यान से, तो मेरे को एक चीज समझ में आ रहा है, कभी मैं एलएचएस को ले रहा हूं, है ना, I am taking the LHS, और एलएचएस से अपन आरएचएस तक जाने का सफर तय करेंगे, है ना। मैं हिंट दे देता हूं, इसमें आइडेंटिटी यूज होगी, sec square theta is equal to one plus tan square theta. ये हिंट है, वीडियो को पॉज करो, खुद से अटेम्प्ट करो, बनना चाहिए यार। अब क्या करेंगे देखो इसमें, तो देखो चाहिए सेक और टेन, ये सेक और टेन कब बनेंगे? जब मैं यार इसको डिवाइड कर दूं कॉस थीटा से, न्यूमरेटर को भी, और कॉस थीटा से डिवाइड कर दूं डिनोमिनेटर को भी, तो साइन बाय कॉस ये बन जाएगा टेन, कॉस बाय कॉस खत्म हो जाएगा और ये वन बाय कॉस सेक बन जाएगा। तो मैंने क्या किया, divide numerator and denominator and denominator by cos theta in LHS। तो क्या हो रहा है देखो, sine theta by cos theta हो गया, minus cos theta by cos theta हो जाएगा, plus one upon cos theta हो जाएगा, अपॉन में sine theta by cos theta हो जाएगा, है ना, plus cos theta by cos theta हो जाएगा, minus one upon cos theta हो जाएगा। अब इसी को ध्यान से देखें तो साइन बाय कॉस हो जाता है टेन थीटा, ये अपना था, अगली स्टेप ये, ये हो जाएगा tan theta minus one plus one upon cos theta होता है सेक थीटा, अपॉन में ये बन जाएगा टेन थीटा, है ना, plus one minus sec theta. इस तरीके से ये हो रहा है। अब यार यहां पर मैं कभी ध्यान से देखूं तो ये बन रहा है tan theta minus one plus sec theta, tan theta plus one minus sec theta. अब तुम यहां पे ध्यान से देखना, इस वन को, इस वन को तुम कभी देखोगे, इस प्यारे से वन को देखो, इस वन को कभी तुम देखो तो तुमको कुछ समझ में आ रहा है क्या? इस वन को मैं क्या लिख सकता हूं? इस वन को मैं लिख सकता हूं sec theta minus tan theta into sec theta plus tan theta. क्यों लिख सकता हूं? देखो ध्यान से, वन होता है sec square theta minus tan square theta, ये आइडेंटिटी बताई थी, sec square theta one plus tan square theta होता है, उसको उधर भेज दिया। तो यहां पे इंपॉर्टेंट ये है कि वन को मैं लिख सकता हूं sec theta minus tan theta into sec theta plus tan theta, इस तरीके से। कभी ये तुम्हारे दिमाग में चमक रहा है तो न्यूमरेटर को तो अपन ने एज इट इज लिखा, that is tan theta minus one plus sec theta upon में, इधर कभी मैं ध्यान से देखूं तो ये वन जो है, ये वन को मैं पहले लिख रहा हूं और इसको वन माइनस वन माइनस, इधर से मैंने लिखा sec theta minus tan theta. मैंने क्या करा, ये माइनस साइन कॉमन निकाला, ये sec theta minus tan theta के फॉर्म में लिख दिया, और ये वन जो है, इस वन को मैं क्या लिख सकता हूं, sec square theta minus tan square theta, क्योंकि मेरे डिनोमिनेटर में मेरे को ये चाहिए, तो मैंने ये सोचा। अब यार ये वन जो है, वन को वो लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं। इसी चीज को आगे देखो, डिनोमिनेटर की मैं बात करूं तो वन को मैं लिख सकता हूं sec square theta minus tan square theta minus sec theta minus tan theta, और ऊपर जो था वो तो है ही, that is tan theta minus one plus sec theta.
है ना, बहुत ही बढ़िया। अब यार यहां पर दो फैक्टर होंगे, a square minus b square के दो फैक्टर होते हैं, that is sec theta minus tan theta into sec theta plus tan theta, बहुत बढ़िया, minus sec theta minus tan theta, बहुत ही बढ़िया। मेरे ख्याल से बच्चों को चमक गया होगा ये क्या बन रहा है, tan theta minus one plus sec theta. अब इन दोनों में से मैं sec theta minus tan theta common निकाल सकता हूं, जो मेरे को लाना था डिनोमिनेटर में वो मैंने कॉमन निकाल लिया, है ना। अब जो बचा है, कभी मैं sec theta minus tan theta common निकाल लूंगा इस वाली टर्म से, तो इधर बचेगा sec theta plus tan theta, है ना, ये बचेगा, और उधर से ये कॉमन निकल गया तो माइनस, ये पूरा बाहर निकल गया तो वन बचा, ब्रैकेट क्लोज, ऊपर क्या बचा, that is tan theta minus one plus sec theta. अब मेरे प्यारे बच्चों, क्या ये दोनों बातें सेम लिखी है, tan theta plus sec theta minus one, tan theta plus sec theta minus one, ये दोनों एक ही बात है तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये बन गया one upon sec theta minus tan theta, hence proved. यही तो आर एच एस था, यहाँ लिख देना L H S is equal to R H S, hence proved. R H S लेके आ गए, एल एच एस लेके चले थे, आर एच एस तक पहुंच गए। Tan theta minus one plus sec theta और इधर भी tan theta minus one plus sec theta cancel हो जाएगा, one upon sec theta minus tan theta बचा, यही लेके आना था, लेकर आ गए। बहुत आसान है, केवल देखो आर एच एस में क्या लाना है, एल एच एस को उस तरीके से मैनिपुलेट करो। ये क्वेश्चन तुम्हारी मतलब इससे ज़्यादा टफ नहीं आएगा, इससे ज़्यादा टफ तुमको प्रूफ नहीं आएगा, और इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा, ये आता ही है, इस तरह का आएगा या कॉसेक कॉट में आएगा। सेक टेन का करा दिया, एक कॉसेक कॉट का भी करा दूंगा। ये दो क्वेश्चन की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है आने की। अप्रोच क्या है, इस वन के साथ खेल गए अपन, ये जो वन है ना इसके साथ खेल गए अपन, इस वन के साथ खेल गए, तो बस ये वन को अपन ने sec square theta minus tan square theta लिख दिया। मेरे ख्याल से सबको सारी बातें समझ में आ गई होगी, प्रूफ भी पूरा समझ में आया होगा। बड़े आगे अगला सीबीएसई 2010 का मचाओगे क्या इसमें तुम लोग? मचाओ, चलो समय दे रहा हूं, खुद से कोशिश करो, वीडियो को पॉज करो, अटेम्प्ट करो। वन प्लस साइन है, देखो जब भी अंडर रूट आए तो पहला थॉट क्या आएगा दिमाग में, रैशनलाइज करना। अब ये वन माइनस साइन ए को रैशनलाइज करने का तरीका क्या है, वन प्लस साइन ए से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो, है ना। वन प्लस साइन ए से मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो एल एच एस को लेके चलते हैं, है ना, दोनों तरफ वन प्लस साइन ए से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर दिया रूट ऑफ, ठीक।
तो इधर अपन ने root of one plus sine A और इधर भी आएगा वन प्लस साइन ए, तो ये बन गया A minus B A plus B, that is root of one minus sine square A. A square one का स्क्वायर वन ही होता है, माइनस साइन स्क्वायर है, और ऊपर क्या बन जाएगा root of one plus sine A का होल स्क्वायर। अरे सवाल दिया है तो बहुत आसानी से बनेगा। ये रूट हटेगा स्क्वायर से तो ऊपर बचा वन प्लस साइन ए, नीचे क्या बचा कॉस स्क्वायर ए का रूट, तो कॉस ए बचा। अब इसको अलग अलग करके लिखोगे तो वन अपॉन कॉस ए हो जाएगा plus sine A upon cos A हो जाएगा। मेरे ख्याल से वन अपॉन कॉस ए तुमको भी पता है, that is sec ए, और sine A upon cos A होता है टेन ए। यही लाना था क्या? सेक ए प्लस टेन ही लाना था। One upon cos A sec A होता है और sine A upon cos A tan A होता है। तो यहाँ पे फिर आ गया हेंस प्रूव्ड। एल एच एस लेके चले थे, आर एच एस आ गया, यहाँ लिख देना एल एच एस बराबर R H S, sec A plus tan A तक पहुंच गए, हेंस प्रूव्ड मचा दिया। करना कुछ नहीं था, बस इधर मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया अपन ने, root of one plus sine A one plus sine A. Question में कोई परिवर्तन हुआ नहीं, बेसिकली वन ही है, ये कैंसिल हो जाएगा। तो, तो वन माइनस साइन है वन प्लस साइन है, A plus B A minus B वाली identity, A square minus B square बन गया। कॉस स्क्वायर ए का रूट, देखो इसके आगे वाली स्टेप क्या है, इधर बना रूट ऑफ कॉस स्क्वायर है और ये बन जाएगा वन प्लस साइन है, तो ये उसके बाद कॉस स्क्वायर ए हो जाएगा क्या, कॉस स्क्वायर ए क्या हो जाएगा कॉस ए, और वन प्लस साइन ए ऐसा का ऐसा रहेगा, है ना। और फिर इनको अलग अलग करके लिखेंगे तो one upon cos A plus sine A upon cos A, तो one upon cos A sec A हो गया, sine A upon cos A tan A हो गया। प्रैक्टिस जितनी करोगे उतनी जल्दी सोच पाओगे, है ना। तो बस तुम भी इतनी जल्दी सवालों को कर पाएंगे। ये 2010 का था, बन गया, बड़े आगे चलो। मैंने बोला था एक सेक कॉसेक का भी कराना जरूरी है, तो सेक कॉसेक का सीबीएसई 2010, 11, 12 तीनों साल आया था ये क्वेश्चन। क्या करना है इसमें, तो देखो जब समझना पड़े कि क्वेश्चन को अप्रोच क्या करना है तो सबसे सिंपल तरीका सबको साइन कॉस में बदल लो। इस टेन थीटा को मैं क्या लिख सकता हूं, इस टेन थीटा को मैं लिख सकता हूं sine theta upon cos theta. मैं एलएचएस को ले रहा हूं, है ना, एलएचएस को ले रहा हूं, आरएचएस लेके आऊंगा। तो इस टेन थीटा को मैंने लिख दिया sine theta by cos theta, इस कॉट थीटा को लिख दिया cos by sine, okay, plus cot theta को लिखा cos theta by sine theta मुस्कुराओ रे, क्या कर रहे हो, नहीं समझ में आ रहा है क्या? कुछ नहीं कर रहा हूँ। टेन थीटा पता है sine by cos, cot theta पता है कॉस बाय साइन, बस उसी तरीके से लिख रहा हूं बस उनको। ये बन गया sine theta by cos theta. अब देखो, अब तुम यहां पे देख पा रहे होंगे ये बन गया sine theta by cos theta upon sine theta minus cos theta upon sine theta plus cos theta upon sine theta. इधर मैं एलसीएम लूंगा तो ये बनेगा cos theta minus sine theta upon cos theta. अब तुमको एक बात बताऊं, ये डिवाइड में है, यहाँ पे डिवाइड लगा हुआ है, this is your main division sign. तो बेसिकली ये तो ऊपर जाएगा और ये इसके साथ आएगा, तो ये बेसिकली क्या लिखा है, ये साइन ऊपर चला जाएगा, that is sine cube theta हो जाएगा, अपॉन में क्या है, that is cos theta into sine theta minus cos theta. Same इधर ये कॉस, ये कॉस, देखो दो सेकेंड, ये साइन ऊपर जाएगा, साइन स्क्वायर होगा, साइन स्क्वायर होगा, है ना, ये साइन ऊपर जाएगा, एक साइन था तो साइन स्क्वायर होगा, इधर भी ये कॉस ऊपर जाएगा तो कॉस स्क्वायर हो जाएगा, और ये दोनों में का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, that is sine theta into cos theta minus sine theta. ठीक है, इतनी बातें आ गई समझ में। अब तुम यहां पे देखो, sine theta minus cos theta ये भी है, इधर भी कभी sine theta minus cos theta बनाना है तो माइनस साइन अपन इधर ले आओ, है ना, तो sine theta minus cos theta, sine theta cos theta LCM हो जाएगा। तो अगले पेज में ही कर लेते हैं, है ना, अगले पेज में मैं ये वाली बातें पूरी लिख देता हूं, दैट इज क्या, ये आपका है cos theta into sine theta minus cos theta upon ऊपर जो है वो क्या है, साइन स्क्वायर थीटा। अब ये देखो, ये यहाँ पे मेरे को sine theta minus cos theta लिखना है तो ये प्लस का माइनस हो जाएगा बिल्कुल, और इधर आ जाएगा आपका वापस sine theta minus cos theta into sine theta, और ये आ जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। बहुत बढ़िया। अब मैं एलसीएम ले सकता हूं, एलसीएम क्या होगा, that is sine theta cos theta sine theta minus cos theta. बहुत बढ़िया। तो इधर बेसिकली साइन थीटा से मल्टीप्लिकेशन हुआ तो ऊपर भी साइन थीटा से मल्टीप्लिकेशन होगा, तो वो बन जाएगा sine cube theta minus cos cube theta. A cube minus B cube, जिनको नहीं आती आइडेंटिटी उनके लिए लिख देता हूं क्योंकि अलजेब्रा की आइडेंटिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, सारी दिमाग में होगी तभी क्वेश्चन बनेंगे। A minus B, A square plus A B plus B square.
है ना। तो ये वाली आइडेंटिटी लगा दी, a cube minus b cube मतलब हो जाएगा sine theta minus cos theta into sine square theta plus a b, sine theta cos theta plus cos square theta upon में sine theta cos theta into sine theta minus cos theta. ये इससे कैंसिल हो गया। अब इनको कभी मैं देखूं तो sine square theta plus cos square theta हो जाएगा one, one plus sine theta cos theta ऊपर बचा, अपॉन में साइन थीटा कॉस थीटा बचा। अब इधर देखूं मैं तो वन बाय साइन थीटा, अब इसको अलग अलग करके लिखें तो ये बना one by sine theta cos theta plus sine theta cos theta upon sine theta cos theta. One by sine theta होता है कॉसेक थीटा और वन बाय कॉस थीटा होता है सेक थीटा, तो ये हो जाएगा कॉसेक थीटा सेक थीटा और ये तो कैंसिल, तो प्लस वन। तो ये आ गया एल एच एस आपका आर एच एस के बराबर। इतना तामझाम करने के बाद यही लाना था, cosec theta sec theta plus one आ गया। तो सवालों को जब कोई अप्रोच ना मिले तो पूरे को साइन कॉस में कन्वर्ट किया, एलसीएम लिया, सिंप्लीफिकेशन किया, आंसर तक पहुंच गए। कोई दिक्कत नहीं है, बहुत डिटेल में इसका सॉल्यूशन दे दिया मैंने आप लोगों को, है ना, मचा दिया होगा। बड़े आगे पक्का नोट कर लेना इसको। चलो अगला सेम तरह का क्वेश्चन है जो अभी अपन ने टेन सेक का देखा था, अब ये कॉसेक कॉट का है। क्या करें इसमें, cosec A cos A minus sine A plus one. अब देखो लाना कॉसेक है और कॉट ए है, तो कॉसेक ए कब आएगा, इसको कभी मैं डिवाइड कर दूं कॉस ए से, न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी, तो ये क्या बन जाएगा, खत्म। कॉस ए से करने का कोई मतलब नहीं, उसमें टेन ए और सेक ए बनता है, तो साइन ए से कर दो। कभी मैं एल एच एस को taking L H S divide numerator, ये अप्रोच यही है क्योंकि आर एच एस में क्या है, कॉसेक ए है और कॉट ए है। आपको पता है, आपको एक बात पता है कि यार ये जो कॉसेक ए होता है वो होता है वन अपॉन साइन ए, और जो कॉट ए होता है वो होता है sine A by sorry cos A by sine A, है ना। मतलब डिनोमिनेटर में क्या आ रहा है, दोनों में साइन ए ही आता है, तो साइन ए से डिवाइड कर दो, तो साइन ए से डिवाइड करोगे, divide numerator and denominator by Denominator by sine A. कभी साइन ए से मैं डिवाइड कर दूं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को तो ये क्या बन जाएगा देखना, cosec cos A upon sine A minus sine A upon sine A plus one upon sine A. बहुत बढ़िया। अपॉन में cos A upon sine A plus sine A upon sine A minus one upon sine A. भाई न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में करा तो कोई दिक्कत है नहीं। कॉस बाय साइन क्या होता है, that is cot A minus one plus cosec A upon cot A plus one minus cosec A. अब मैं तुम्हें एक चीज बताऊं, अब मैं तुम्हें एक चीज बताऊं तो तुमको अब क्या करना है, न्यूमरेटर में आंसर लेके आना है। पिछली बार मैंने वन को कहां पे अज्यूम किया था, वन की वैल्यू कहां पे अज्यूम करी थी, वहां पे भी दोनों जगह वन थे, पर मैंने sec square A minus tan square A किस वन को रखा था, डिनोमिनेटर वाला, क्योंकि मेरा आंसर क्या था, one upon tan A minus sec A के टर्म्स में था। यहां पर मेरा आंसर न्यूमरेटर में दिया हुआ है cosec A plus cot A, तो मैं इस वन को, इस वन को मैं एक आइडेंटिटी जानता हूं, that is cosec square A minus cot square A बराबर होता है वन। तीसरी आइडेंटिटी को थोड़ा सा बदल के लिख दिया, कॉसेक स्क्वायर ए होता है one plus cot square A, तो प्लस इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा। इस वन को मैं ये लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं। अब इसको ध्यान से देखना, ये लिखा है cot A plus cosec A minus, ये वन है ना, इस वन को कुछ नहीं करना है, बस ये वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो, cosec square A minus cot square A upon में cot A plus one minus cosec A. बस मैंने तुम्हारा काम कर दिया। ये क्या है, इधर देखो cosec A plus cot A बनेगा, cosec A minus cot A बनेगा, cot A plus cosec A common निकल जाएगा जो लाना था, और बाकी जो बनेगा वो डिनोमिनेटर से कैंसिल हो जाएगा। देख लो तुम आराम से, इसको मैं और अच्छे से करूं तो ये क्या बन रहा है देखो, कॉट ए, या इसको मैं लिख देता हूं cosec A plus cot A minus cosec A plus cot A into cosec A minus cot A, A plus B A minus B upon में cot A plus one minus cosec A. बहुत बढ़िया। अब इधर देखें अपन तो cosec A plus cot A common निकाल लिया। Cosec A plus cot A कभी मैं कॉमन निकाल लेता हूं तो ये बनेगा वन, बहुत ही बढ़िया। माइनस देखो यहां से cosec A plus cot A common निकला तो ये बचा हुआ क्या है, that is cosec A minus cot A, बचा हुआ पोर्शन है ना, माइनस साइन ये और ये कॉमन निकल चुका है तो वो बचा हुआ था, वो आ गया अपॉन में सारी कहानी, that is one plus cot A minus cosec A. अब तुम यहां पे ध्यान से देखो तो ये क्या आ रहा है, one plus cot A minus cosec A, यही लिखा हुआ है, दोनों कैंसिल हो जाएंगे भाई, ये वाली चीज वही लिखी है, इसको देखो वन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा cot A minus cosec A, कोई दिक्कत नहीं है। और इधर वही है cosec A plus cot A upon में one plus cot A minus cosec A. जब आंसर अपने को न्यूमरेटर में लेके आना है तो अपन ने वन ऊपर वाले को ही अज्यूम किया, न्यूमरेटर वाले को, है ना, इस तरीके से भी इसको समझ सकते हो, cosec A plus cot A, hence proved, यही लाना था, प्रूव्ड हो गया, L H S R H S के बराबर आ गया, मचा दिया। मेरे ख्याल से अब Trigonometric Identities के तुम सवाल हिला दोगे, कोई सा भी ऐसा सवाल नहीं होगा जो तुमसे बनेगा नहीं, ठीक है। सीबीएसई 2010, 1 plus sine A, 1 minus sine A, ये तो अभी हाल कराया मैंने, है ना। तो बस दैट्स ऑल, दैट्स ऑल बच्चा लोग। Accept your past without regret, handle your present with confidence and face your future without fear. क्या प्यारा कोट है। इसी के साथ आज की क्लास को ख़त्म करते हैं। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए मन लगा के पढ़ाई करते रहो और आज की मेहनत पे भरोसा करो, क्योंकि आज की मेहनत ही तुम्हें रिजल्ट देगी। जो समय बीत गया वो अब तुम्हारे हाथ में था नहीं, इसलिए accept your past without regret. जो अपन ने करा ठीक है, अब उसका पछतावा करने का कोई सेंस बनता नहीं है। Handle your present with confidence. Confidence होना चाहिए, क्योंकि बिना कॉन्फिडेंस के कोई भी सवाल को अटेम्प्ट करने जाओगे, क्वेश्चन को देख के कभी घबरा जाओगे तो क्वेश्चन कर नहीं पाओगे। And face your future without fear. डरना नहीं है, एग्जाम आ रही है तो डरने की कोई बात नहीं है। हमारी तैयारी पे इतना भरोसा रखो कि अपन सब मचाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बाय बाय, टेक केयर और मुस्कुराते रहो।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.